आठ नवंबर 2022 को गुरु नानक देव की पाँच सौ तिरपनवीं जयंती मनाई गई है। तो आज हम लोग गुरु नानक देव साहब के बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो देखिए इनसे और सिख धर्म से क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। और वैसे भी मुझे लगता है कि इस तरह के व्यक्ति के बारे में और आप कहिए कि सिख धर्म में लोग इन्हें भगवान भी मानते हैं, तो इनके बारे में आपको एक सामान्य जानकारी जरूर मालूम होना चाहिए गुरु नानक देव साहब के बारे में। अगर हम लोग इनके जन्म की बात करें तो चौदह सौ उनहत्तर में लाहौर के पास तलवंडी राय भोई गांव में इनका जन्म हुआ था, जिसे बाद में ननकाना साहिब नाम दिया गया है। वह सिख धर्म के दस गुरुओं में से पहले और सिख धर्म के संस्थापक थे। ये आप लोगों से पूछ लेगा कि सिख धर्म के संस्थापक कौन थे, तो गुरु नानक देव। और सिख धर्म में जो दस गुरु आप देखते हैं ना, उन्हीं में से एक थे। और एक बात आप लोग जानते भी होंगे, अभी कुछ समय पहले एक किसान आंदोलन भी चला था, उसमें भी आप लोगों ने देखा होगा। दुनिया में आप देखिए कि सबसे अगर मानव कल्याण पर कोई धर्म एक तरह से काम करता है तो वो सिख धर्म है। और एक कहानी पढ़ रहा था कि अमेरिका में एक अदालत में चोरी, खाना चोरी का कोई मामला गया और कहते हैं कि न्यायाधीश ने जब वो फैसला दे रहा था तो न्यायाधीश ने कहा उस मुलजिम से जो भी था, आरोपी था, कि जब भी आपको भूख लगे आप किसी गुरुद्वारा चले जाया करिएगा, वहां से भूखे पेट नहीं वापस होना पड़ा पड़ेगा। इस तरह के। और आप देखते हैं कि लंगर प्रथा सिख धर्म में आप लोग सुनते रहते हैं, बारह महीना चलती रहती है। और एक किसान आंदोलन लंबे समय तक चला है, उसमें आप देखिए लंगर व्यवस्था बराबर चलती रही। इनके अगर आप योगदान की बात करें तो आप देखेंगे कि उन्होंने सोलहवीं शताब्दी में अंतर्धार्मिक संवाद शुरू किया और अपने समय के अधिकांश धार्मिक संप्रदायों के साथ बातचीत भी की। सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन या अर्जुन अठारह सौ माफ करिए पंद्रह सौ तिरसठ से सोलह सौ छह द्वारा संकलित आदि ग्रंथ में शामिल रचनाएं भी लिखी। और दसवें सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह द्वारा किए गए परिवर्तन के बाद इसे गुरु ग्रंथ साहिब के रूप में जाने जाना जाने लगा। और उन्होंने भक्ति के निर्गुण निराकार परमात्मा की भक्ति और पूजा की वकालत की और त्याग, अनुष्ठान, स्नान, छवि पूजा, तपस्या को अस्वीकार कर दिया इन्होंने। और सामूहिक जप से जुड़े सामूहिक पूजा संगत के लिए नियम निर्धारित किए इन्होंने। और अपने अनुयायियों को एक ओंकार का मूल मंत्र दिया। जाति, पंथ, लिंग के आधार पर भेदभाव किए बिना सभी मनुष्य के साथ समान व्यवहार करने पर जोर दिया। आज जो आप संविधान में देखते हैं ना, समानता की बात की जाती है, वो सोचिए आप लोग कि गुरु नानक साहब ने पहले ही बात की थी।
और इनकी मौत की बात करें तो पंद्रह सौ उनतालीस में करतारपुर पंजाब में इनकी डेथ हो गई थी। और आधुनिक भारत में गुरु नानक देव की प्रासंगिकता क्या है? एक समतावादी समाज का निर्माण, समानता का उनका विचार निम्नलिखित नवीन सामाजिक संस्थानों के रूप में देखा जा सकता है जो कि उनके द्वारा शुरू किए गए थे। लंगर, सामूहिक खाना बनाकर और भोजन को वितरित करना। पंगत, उच्च एवं निम्न जाति के भेद के बिना भोजन करना। और संगत, सामूहिक निर्णय लेना। और आप देखिए यहाँ इनके लंगर में कोई छुआछूत नहीं होता है। आप देखते होंगे बड़े लोग भी बैठकर खा रहे होते हैं और छोटे लोग भी बैठकर खा खा रहे होते हैं, कहीं कोई भेदभाव नहीं देखने को मिलता है। सामाजिक सद्भाव, उनके अनुसार पूरी दुनिया ईश्वर की रचना है और सभी एक समान है, केवल एक सार्वभौमिक एक सार्वभौमिक रचनाकार है, एक ओंकार सतनाम। इसके अलावा क्षमा, धैर्य, संयम, दया उनके उपदेशों के मूल केंद्र में है। न्यायपूर्ण समाज का निर्माण, उन्होंने अपने शिष्यों के सम्मुख कीरत करो, नाम जपो, वंड छको, काम पूजा और दान का आदर्श रखा था और उनके धर्म का आधार कर्म के सिद्धांत पर आधारित था। उन्होंने अध्यात्मवाद के विचार को सामाजिक जिम्मेदारी एवं सामाजिक परिवर्तन की विचारधारा में परिणत कर दिया। उन्होंने दस वंद की अवधारणा या अपनी कमाई का दसवां हिस्सा जरूरतमंद व्यक्तियों को दान करने की वकालत भी की थी। लैंगिक समानता की बात करें तो उनके अनुसार महिलाओं के साथ पुरुषों साथ साथ पुरुष भी ईश्वर की कृपा को साझा करते हैं और अपने कार्यों के लिए समान रूप से जिम्मेदार होते हैं। महिलाओं के लिए सम्मान और लैंगिक समानता शायद उनके जीवन से सीखने वाला सबसे महत्वपूर्ण सबक है। आज भी हमारे समाज में देखिए महिलाओं से भेदभाव होता रहता है, तो आज़ादी के पहले क्या स्थिति रही होगी आप लोग सोच सकते हैं। तो आप सोचिए कि गुरु साहब ने तभी आप देखिए समानता की बात कर दी थी। आज हमें संविधान की जरूरत पड़ रही, कानूनों की जरूरत पड़ रही समानता के लिए। शांति स्थापना की तो भारतीय भारतीय दर्शन के अनुसार वह गुरु गुरु वह है जो रोशनी यानी कि ज्ञान प्रदान करता है और संदेह को दूर करता है और सही रास्ता दिखाता है। एक गुरु की असली परिभाषा है, वास्तविक परिभाषा है। और इस संदर्भ में गुरु नानक देव के विचार दुनिया भर में शांति, समानता और समृद्धि को बढ़ावा देने में मदद कर सकते हैं। तो इस तरह के आप लोग महापुरुष कहिए, भगवान कहिए, जो भी कहना हो, इनके बारे में पढ़ते रहा करिएगा, सीखते रहा करिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलता है, चाहे कोई भी क्यों ना होए। ठीक है, और किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग बता सकते हैं, जानने की दिलचस्पी हो किसी और को।